नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। पिछले दिनों जो कैबिनेट मंत्री हैं Nawab Malik, उनकी गिरफ्तारी की गई थी और उनकी गिरफ्तारी ईडी द्वारा की गई थी। इसके बाद लगातार जो है विपक्ष द्वारा उनके इस्तीफे की मांग जारी है, लेकिन इसके बावजूद महाराष्ट्र की महाविकास अघाड़ी की सरकार सामने आकर Nawab Malik से उनके इस्तीफा नहीं मांग रही है। जिसके बाद आपको बता दें कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और BJP नेता devendra Fadnavis ने महाविकास अघाड़ी की सरकार पर सवाल खड़े किए हैं, साथ ही Nawab Malik का इस्तीफा भी मांगा है। क्या कुछ कहा है उन्होंने, हम आपको विस्तार से बता देते हैं। उन्होंने आपको बता दें कि मलिक को पिछले दिनों ईडी ने money laundering के मामले में गिरफ्तार किया था, जिसके बाद स्पेशल कोर्ट ने Nawab Malik को 3 मार्च तक के लिए ईडी की हिरासत में भेज दिया था। मलिक की गिरफ्तारी के बाद से विपक्ष जो है काफी ज्यादा हमलावर रुख अपनाए हुए हैं और लगातार जो है विपक्ष उनके इस्तीफे की मांग कर रही है, जबकि दूसरी तरफ महाविकास अघाड़ी सरकार Nawab Malik के खिलाफ हुई कार्रवाई को राजनीति से प्रेरित बता रही है। Devendra Fadnavis ने महाविकास अघाड़ी की सरकार पर निशाना साधते हुए मलिक से इस्तीफे की मांग की है। फडणवीस ने कहा है, जो पहले कभी महाराष्ट्र या देश में नहीं हुआ वो अब हो रहा है। उन्होंने कहा कि बम विस्फोट के आरोपी के साथ हाथ मिलाए हुए Nawab Malik को बचाने के लिए आज महाराष्ट्र की पूरी सरकार, राज्य की पूरी जो कैबिनेट है वो खड़ी है और ये काफी दुर्भाग्यपूर्ण है कि जिस सरकार के मुखिया Shiv sena के नेता है वह Mumbai को बर्बाद करने वालों के पीछे खड़ी है। Nawab Malik इस्तीफा दे, इस हम इसके लिए विधानसभा में भी लड़ेंगे। तो आप देख सकते हैं कि पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis काफी ज्यादा तीखी प्रतिक्रिया देते नजर आ रहे हैं और महाविकास अघाड़ी की सरकार पर भी कई सारे सवाल खड़े करते नजर आ रहे हैं। इस दौरान पूर्व मुख्यमंत्री ने आगे कहा कि जिन लोगों के हाथ Mumbai के विस्फोट से मारे गए निर्दोष लोगों के खून से रंगे हुए हैं, उस Shiv sena के नेतृत्व वाली सरकार समर्थन दे रही है। ये किसका साथ है जिस पर Dawood Ibrahim की मदद करने का आरोप है। गौरतलब है कि इससे पहले भी विपक्ष इस मामले को लेकर काफी हमलावर नजर आई थी और लगातार Nawab Malik से इस्तीफे की मांग की जा रही है। एक बार फिर Devendra Fadnavis ने सरकार पर इस मामले को लेकर निशाना साधा है और Nawab Malik से लगातार इस्तीफा जो है लेने की बात कही जा रही है। वहीं से लेकर Devendra Fadnavis ने आगे कहा कि ये पहली बार हो रहा है महाराष्ट्र में जब एक मिनिस्टर यानी Nawab Malik जो है जेल की सलाखों के पीछे है, लेकिन इसके बावजूद उनसे उनका इस्तीफा नहीं मांगा जा रहा है। ये काफी ज्यादा अनएक्सपेक्टेड है, काफी ज्यादा जो है दुर्भाग्यपूर्ण है। उन्हें जो है छोटे किसी मामले के लिए जेल नहीं हुआ है, बल्कि उनका जो रिश्ता है वो Dawood Ibrahim के परिवार से है, जो कि 1993 बम ब्लास्ट का मास्टरमाइंड बताया जाता है। ऐसे गंभीर आरोप में जेल के पीछे गए मंत्री से, Nawab Malik से महाविकास अघाड़ी की, महाविकास अघाड़ी की सरकार इस्तीफा आखिर क्यों नहीं मांग रही है? Devendra Fadnavis ने कहा कि आखिरकार ये सरकार जो है उनका इस्तीफा क्यों नहीं लेना चाह रही है? ये जो सरकार है ये दाऊद समर्पित सरकार है, ये दाऊद शरण सरकार है। साथ ही उन्होंने यानी Devendra Fadnavis ने आगे कहा कि ये जो सरकार है ये एक साथ आके उन लोगों को बचाने की कोशिश कर रही है, Nawab Malik को बचाने की कोशिश कर रही है जिनका रिश्ता Dawood Ibrahim के साथ था। और यही कारण है कि अब हम जो है प्रोटेस्ट कर रहे हैं और हम डिमांड करते हैं Nawab Malik के रेजिग्नेशन के लिए, यानी उनके इस्तीफे की हम मांग कर रहे हैं और इसके लिए हम प्रोटेस्ट भी करते रहेंगे। इसी को लेकर जो है फडणवीस ने आगे कहा कि मलिक का इस्तीफा ना मांगकर सरकार एक खास समुदाय को खुश करने की कोशिश की कर रही है। तो साफ तौर पर देखिए कि बड़ा गंभीर आरोप है जो लगाया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि राजनीतिक ध्रुवीकरण की कोशिश की जा रही है, ये दुर्भाग्यपूर्ण है। Mumbai धमाकों में जख्म अभी भी ताजा है और लोग इसे अब तक भुला नहीं पाए हैं। अगर धमाकों से सबूत बाहर आएंगे तो उन पर भी, सरकार पर भी कार्रवाई होगी। वहीं प्रदेश भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने भी कहा कि अगर Nawab Malik का जो है वो कैबिनेट से इस्तीफा नहीं दिया तो हम विधानमंडल का बजट सत्र नहीं चलने देंगे। इस बीच भाजपा ने बजट सत्र की पूर्व संध्या पर मुख्यमंत्री uddhav thackeray द्वारा आयोजित परंपरागत चाय पार्टी का भी बहिष्कार किया है। तो साफ तौर पर आप देखिए कि लगातार जो है विपक्षी दल की तरफ से Nawab Malik के इस्तीफे की मांग तेज होती नजर आ रही है। Nawab Malik के इस्तीफे की मांग को लेकर अब विधानसभा विधानमंडल में भी हंगामा करने की बात कही जा रही है और ये भी सवाल खड़े किए जा रहे हैं कि आखिर महाराष्ट्र की महाविकास अघाड़ी की सरकार Nawab Malik से उनका इस्तीफा क्यों नहीं मांग रही है। आपको बता दें Shiv sena जो पार्टी है इसकी नींव रखने वाले बाला साहब ठाकरे थे, जो बाला साहब ठाकरे ऐसे एक व्यक्ति थे जिन्होंने महाराष्ट्र से, Mumbai से Dawood Ibrahim के साथ साथ जितने भी ऐसे क्रिमिनल और माफिया थे उनको चलता किया था। उस वक्त बाला साहब ठाकरे ने Mumbai को माफिया मुक्त करवाया था क्योंकि वो Mumbai को सुरक्षित, महाराष्ट्र को सुरक्षित देखना चाहते थे। और आज उनके ही जो बेटे हैं, आज उनके ही आप कह सकते हैं जो वंशज हैं Shiv sena के, वो Dawood Ibrahim के साथ रिश्ते वाले मंत्रियों से रेजिग्नेशन मानने में भी इतना ज्यादा कतराते नजर आ रहे हैं, जो सवाल खड़े करता है कि आखिर Dawood Ibrahim को इंप्रेस करने के लिए महाविकास अघाड़ी की सरकार की पूरी कैबिनेट मंत्री क्यों लगी पड़ी है। एक आ, मंत्री है जिनके ऊपर एक इतना बड़ा भारी, मतलब भारी गंभीर आरोप लगाया गया है कि 1993 ब्लास्ट के लोगों से उन्होंने जमीन खरीदी है। Dawood Ibrahim के भाई कास्कर ने Nawab Malik का नाम लिया, इसके बावजूद भी रेजिग्नेशन नहीं मांगा जा रहा है। ऐसे में आपको बता दें कि विपक्षी दल भाजपा की ओर से Nawab Malik के इस्तीफे की मांग पर प्रदेश एनसीपी अध्यक्ष जयंत पाटिल ने दो टुक जवाब दिया है कि उन्होंने कहा है किसी भी कीमत पर अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री Nawab Malik का इस्तीफा नहीं होगा।
अपराध साबित होने तक मंत्री का इस्तीफा अनिवार्य नहीं है। पाटिल ने आरोप लगाया कि भाजपा की तरफ से महाविकास अघाड़ी की जो सरकार है उसे संकट में डालने का प्रयास किया जा रहा है, झूठे आरोप लगाए जा रहे हैं। बजट सत्र के दौरान भाजपा को अपना रुख पेश करने दीजिए, उसके बाद जवाब दिया जाएगा। यानी साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी Nawab Malik का बचाव किया जा रहा है और कहीं ना कहीं जब ईडी की ने गिरफ्तारी की बात कही थी और गिरफ्तारी का खबर सुनकर भी Nawab Malik जब अपने हाथ हवा में लहराते हुए नजर आए थे और ये कह रहे थे कि लड़ेंगे और जीतेंगे भी, क्योंकि उन्हें पता था कि वह भले ही जेल क्यों ना चले जाए, उनके लिए महाराष्ट्र की जो महाविकास अघाड़ी की सरकार है, जो पूरा कैबिनेट है, उनसे इस्तीफा भी नहीं मांगेगा और उनके लिए लाइन में लग के खड़ा भी रहेगा, उनका बचाव भी करता नजर आएगा। और यही चीज अभी देखने के लिए भी मिल रही है कि किस तरीके से Nawab Malik का बचाव करने के लिए महाविकास अघाड़ी की सरकार इतनी तत्पर है, जिसके ऊपर 1993 के ब्लास्ट के मास्टरमाइंड Dawood Ibrahim के साथ रिश्ते का संगीन आरोप लगा है, गिरफ्तारी हो चुकी है, हिरासत में है, लेकिन इसके बावजूद सरकार अपने तरफ से टस से मस नहीं हो रही है। इसे राजनीतिक प्रेरित बताया जा रहा है। कहा जा रहा है किसी भी हालात में इस्तीफा नहीं मांगा जाएगा। कहीं ना कहीं Nawab Malik की खुशी के पीछे का कारण भी यही है कि Nawab Malik को पूरा भरोसा था कि भले ही वो जेल के पीछे क्यों ना चले जाए, उनकी जो पार्टी के लोग हैं, खासकर Shiv sena uddhav thackeray हैं, ये उनसे कभी इस्तीफा नहीं मांगेंगे। और यही अब देखने के लिए मिल रहा है, जो कि अब महाराष्ट्र की जनता के अंदर सवाल खड़े कर रहा है कि आखिर ऐसी कौन से लोगों को इन्हें खुश करना है, ऐसी कौन सी समस्या, ऐसी कौन सी दुविधा है जिसके वजह से Nawab Malik वहां के अल्पसंख्यक मंत्री है। इतना गंभीर मामला है, माफिया के साथ रिश्ते का मामला है, कास्कर ने नाम लिया है, ईडी को सबूत मिले हैं उस जमीन के जहां पे ये से लेकर बयान दिया गया है, 3 करोड़ 50 लाख रुपए की जमीन महज 20 लाख रुपए में खरीदी गई है। इसे लेकर ईडी के पास सबूत थे। स्पेशल कोर्ट ने 3 मार्च तक हिरासत में भेज दिया। इसके बावजूद ये सरकार इस्तीफा मांगने को तैयार नहीं है। आपको बता दें कि सिटिंग गृह मंत्री अनिल देशमुख के वक्त में जो है जब बहुत ज्यादा ये मामला विवाद बढ़ा था 100 करोड़ की वसूली का, उस वक्त जो है उन्होंने खुद इस्तीफा दिया था। और इस वक्त Nawab Malik के ऊपर और भी ज्यादा गंभीर आरोप है, माफियाओं के साथ साठगांठ 1993 ब्लास्ट के आरोपी के जो है उनसे जमीन खरीदने की बात कही जा रही है। हसीना पारकर Dawood Ibrahim की जो बहन थी और आपा के नाम से जानी जाती थी, Mumbai में Dawood Ibrahim का काम संभालती थी, हसीना पारकर के राइट हैंड के साथ भी Nawab Malik बातचीत में रहे हैं, जमीन खरीदी है। इसके बावजूद, इतने गंभीर आरोप लगने के बावजूद महाविकास अघाड़ी की सरकार इस्तीफा मांगने को तैयार नहीं है, जो कि अब उनके ऊपर सवाल खड़े कर रहा है। अब ऐसे में devendra fadnavis जो कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री है, उन्होंने लगातार जो है महाविकास अघाड़ी की सरकार पर निशाना दागा है और साथ ही Nawab Malik के इस्तीफे की मांग की है। लेकिन अपने तरफ से महाविकास अघाड़ी की सरकार जो है पूरी तरह से क्लियर है कि ये राजनीतिक प्रेरित है और Nawab Malik से इस्तीफा नहीं मांगेगी, जिसे लेकर अब ये साफ कर दिया गया है कि जल्द ही जो है इसे लेकर प्रदर्शन भी करेंगे, विरोध प्रदर्शन किया जाएगा ताकि Nawab Malik से रेजिग्नेशन जो है उनका इस्तीफा जो है मांगा जाए। अब ऐसे में इस पूरे हालात में आगे कितना ये मुद्दा जो है भड़कता नजर आता है, Nawab Malik इस्तीफा देते हैं, उनकी सरकार की तरफ से इस्तीफा मांगा जाता है या फिर नहीं, और BJP आगे भी इसे लेकर क्या कुछ रुख अपनाती है यह आने वाले वक्त के साथ साफ हो जाएगा। तब तक के लिए इस पूरे मुद्दे पर आपकी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।